हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। इस टाइम जो मूवी सबसे ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर है वो है किंग। नहीं, एक्चुअली नहीं है, अभी उसको सिर्फ गर्म हो रही है, वो जो सबसे ज़्यादा गर्म हो चुकी है, वो उबाले खा रही है और हर एक के ज़बान पे जिसका नाम है इस टाइम में वो है Kalki. Kalki प्रभास की मूवी है। प्रभास की मूवी ज़्यादा चले ना चले, लेकिन उसने कसम खा रखी है भाई सौ दो सौ करोड़ से कम की कमाई पहले दिन ही से कम तो मैं बात ही नहीं करूंगा, मतलब भूल जाओ बिल्कुल ही। और Budget वजट भी ना मुझे हर बार बढ़ा बढ़ा के <laughs> देते रहना, क्योंकि फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है हिंदी बेल्ट के अंदर भी, ओवरसीज़ भी, तेलुगु सर्किट के अंदर भी, कि भाई जैसे ही इसकी मूवी अनाउंस होगी एक अलग तरीके का अट्रैक्शन बन जाएगा। अब Kalki का अट्रैक्शन इस बारी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नोट के अंदर है, क्योंकि जो भी एसेट आए हैं और लास्ट जो कार आया या फिर बीजी बुजी जो भी आया वो <laughs> वो भी काफ़ी अट्रैक्शन बना के रखा। Budget इसका 600 करोड़ रुपए नाग अश्विन ने बनाई है। I think vision के मामले के अंदर ये मूवी अभी तक सब कुछ ढंग से लैंड करी है, चाहे वो म्यूजिक हो, चाहे कैरेक्टर डेफिनेशन हो, चाहे वो गाड़ी हो, चाहे वो एआई हो, चाहे वो लिंकेजेस हो, चाहे वो फ्यूचर वर्ल्ड हो, चाहे बाउंटी हंटर बनाया हुआ प्रभास हो, उसकी लुक हो, बड़े बाल हो, चाहे मीट एंड ग्रीट हो, अभी तक इस मूवी का जो कुछ भी एसेट आया है फ्लॉलेस आया है, जिसकी वजह से यह बिकी भी बहुत महंगी है। इसका जो हिंदी वर्जन है उसका जो Theatrical Rights है वो थंडानी साहब ने ले लिया है, जो रवीना टंडन के हस्बैंड है, ए ए फिल्म्स ने ले लिया है, वो लिया उन्होंने सौ करोड़ रुपए। तो इसका रिपरकशन ये होता है कि हिंदी में नेट कलेक्शन कम से कम दो सौ करोड़, एक सौ नब्बे करोड़ तो करनी ही पड़ेगी, तब इनको प्रॉफिट जो होगा वो आना शुरू होगा उसके बाद। तो मतलब ये नो प्रॉफिट नो लॉस पे होंगे। ओटीटी रीजनल जो है वो बिका है दो सौ करोड़ में, ओटीटी हिंदी बिका है एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपीस के अंदर। वो एपी और तेलंगाना के अलग राइट्स बिके हैं दो सौ करोड़ के अंदर, मतलब एपी तेलंगाना के अंदर कम से कम चार सौ करोड़ की कमाई करनी पड़ेगी तब जाके ये ब्रेक इवन टाइप्स होगा, जो कि मेरे ख्याल से पॉसिबल है, और हिंदी में दो सौ करोड़ भी पॉसिबल है। रेस्ट ऑफ इंडिया में जो सौ करोड़ रुपए में इसके राइट्स बिके हैं वो दो सौ करोड़ करने हैं। तो बेसिकली अगर हम थिएटर थिएटर में देखें छह सौ करोड़ में से चार सौ करोड़ रुपए की जो कीमत है वो आई है थिएटिकल राइट से, और तीन सौ पचहत्तर करोड़ आया है ओटीटी के राइट से। तो रिकवरी होती है सात सौ पचहत्तर करोड़ रुपीस। छह सौ से माइनस करोगे तो एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपीस का मेकर्स के पास प्रॉफिट है, which is a very heavy profits. और ये सिर्फ अभी आउटलाइन है, इसके अलावा भी और पैसे कमाएंगे, चिंता ना को। और कुछ रूमर्स चल रहे हैं कि इस फिल्म के लिए प्रभास ने प्रॉफिट शेयरिंग करी, ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ अपफ्रंट है। अब बाकी अगर हम बात करें कि डिस्ट्रीब्यूटर्स का कितना रिस्क है, तो जैसे मैंने बताया कि हिंदी के बेल्ट के अंदर अगर ये दो सौ करोड़ नहीं करती है तो लॉस मेकिंग होगी। एपी तेलंगाना के अंदर अगर ये चार सौ करोड़ नहीं करती है तो ये लॉस मेकिंग होगी। बाकी रेस्ट ऑफ इंडिया के अंदर कम से कम दो सौ करोड़ इसको करना होगा, तब जाके ये बोल सकते हैं कि ये ब्रेक इवन हुई है। तो ये मतलब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आठ सौ करोड़ रुपए की, कि इसको मिनिमम करना होगा ताकि ये बोल पाए कि जी ये मूवी ब्रेक इवन कर गई है। आठ सौ करोड़ नेशनली आप बोलिए नेट कलेक्शन, तो इसका मतलब ये है कि ये इसको टच करना ही पड़ेगा हजार करोड़ रुपए, ये बताने के लिए कि भाई हाँ इसने कुछ पैसे कमाए। लेकिन इस तरीके की मूवी का ट्रूली स्पीकिंग अगर ये चमक जाती है तो इसका पोटेंशियल एक्चुअली में बाहुबली टू टाइप से, जहाँ पर आप बोल सकते हैं सत्रह अठारह हज़ार सौ करोड़ रुपए, दो हज़ार करोड़ रुपए, ऐसा पोटेंशियल ये रखती है। और अगर ये चमक गई और उसके बाद ये इंटरनेशनली जब रिलीज़ हुई तो और बड़े नंबर्स आने की पूरी उम्मीद है इस इस मूवी से। तो ऐसा नहीं है कि गलत बैठे के बहुत महंगी पिक्चर बना दी है। कुछ कुछ स्टार्स, कुछ कुछ तरीके की आप ये कह सकते हैं मूवीज़ होती हैं जो इतनी बड़ी बेट खेल सकती हैं। और ये जब बेट किसी ने खेली होगी वो सिर्फ सोचिए नरेशन पे ही बेट खेली होगी, सिर्फ स्क्रैच बोर्ड्स जो देखे होंगे उस पर 600 करोड़ रुपए का कमिटमेंट आया होगा, लेकिन जो फाइनल प्रोडक्ट आया अभी तक तो ठीक है। लेट्स सी इसका ट्रेलर किस तरीके का इवेंचुअली आता है और फिर जब ये मूवी आएगी तब मेरे ख्याल से काफ़ी सारे रिकॉर्ड्स बनाने चाहिए इसको, कीपिंग द फिंगर्स क्रॉस्ड। बाकी जल्दी मिलते हो रिव्यूज़ और अपडेट्स के, स्टे कनेक्टेड, बाय बाय।